क्यों? इस महिने पुरी दुनिया ने दस्वे योग दिवस को भरपूर उत्साह और उमंग के साथ मनाया है. मैं भी जम्मु कश्मीर के स्तिनगर में आयोजीत योग कारकम में शामिल हुआ था. कश्मीर में युवाओं के साथ साथ बहनों बेटियों ने भी योग दिवस में बढ़ चटकर के हिस्सा लिया. जैसे जैसे योग दिवस का आयोजन आगे बढ़ रहा है नए नए रेकॉर्ड्स बन रहे हैं. दुनिया भर में योग दिवस ने कई शांदार उपलब्दियां ह अल हनौप साथ जी ने कौमन योगा प्रोटोकल को लीड किया. ये पहली बार है जब किसी सावधी महला ने किसी में योगा सेशन को इंस्टरक किया हो. इजिप में इस बार योग दिवस पर एक फोटो कम्पुटिशन का आयोजन किया गया. निल नदी के किनारे, रेड सी के बिचेच पर और पिरामिडों के सामने योग करते लाखों लोगों की तस्वीरें भहुत लोगप्रिय हुई. अपने मार्बल बुद्दा स्टैचू के लिए प्रसिद्ध म्यामार का मारा विजरा पैगोडा कम्प्लेक्स दुनिया में मश मशूर है. यहां भी 21 जुन को शांदार योगा सैसन का आयोजन हुआ. बहरीन में दिव्यांग बच्चों के लिए एक स्पेशल केम्प का आयोजन किया गया. स्री लंका में विनेशको हेरिटेज साइट के लिए मशूर गॉल्फ फोर्ट में एक यादगार योगा सैसन हु अमेरिका के नियॉर्क में अब्जर्वर्शन डेक पर भी लोगों ने योग किया. मार्सल आइलेंड पर भी पहली बार बड़े स्तर पर हुए योग के कारकम में यहां के राश्पती जी ने भी हिस्सा लिया. भुटान के थिम्पू में भी एक बड़ा योग दिवस का कार आइकम हुआ जिसमें मेरे मित्र प्रधानमंत्री तौब्ग्य भी शामूल हुए. यानि दुनिया के कौने कौने में योग करते लोगों के विहंगम द्रश्य हम सब ने देखे. मैं योग दिवस में हिस्सा लेने वाले सभी साथ्यों का रदय से आभाय व्यक्त करता हूं. मेरा आप से एक पुराना आगरवी रहा है. हमें योग को केवल एक दिन का अभ्यास नहीं बनाना है. आप नियमित रुप से योग करें. इससे आप अपने जीवन में सकारात्पक बदलावों को जुरूर महसूस करेंगे. साथ्यों, भारत के कितने ही प्रोडक्स हैं जिनकी दुनिया भर में बहुत डिमांड है. और जब हम भारत के किसी लोकल प्रोडक्स को ग्लोबल होते देखते हैं, तो गर्व से भर जाना स्वाभाविक है. ऐसा ही एक प्रोडक्ट है अराकु कॉफी. अराकु कॉफी आंदर प्रदेश के अलूरी सिताराम राजू जिले में बड़ी मात्रा में पैदा होती है. ये अपने रीच फ्लेवर और अरोमा के लिए जानी जाती है. अराकु कॉफी की खेती से करीब डेड़ लाख आदिवासी परिवार जुड़े हुए हैं. अराकु कॉफी को नई उंचाई देने में गिरिजन कॉपरेट्व की बहुत बड़ी भूमी का रही है. इसने यहां के किसान भाई बहनों को एक साथ लाने का काम किया और उन्हें अराकु कॉफी की खेती के लिए प्रोथसाह दिया. इससे इन किसानों की कमाई भी बहुत बड़ गई हैं. इसका बहुत लाब कॉणडा डोरा आदिवासी समुदाय को भी मिला है. कमाई के साथ साथ उन्हें सम्मान का जीवन भी मिल रहा है. मुझे आध है एक बार विशागा पत्नम में आंद्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंदबवू नाइडू गारू के साथ मुझे इस कॉफी का स्वाद लेने का मोका मिला था. इसके टेस्ट की तो पुछे ही मत कमाल की होती है कॉफी. अराकू कॉफी को कई ग्लोबल एवर्ड्स मिले हैं। दिल्ली में हुई G20 समिट में भी कॉफी च्छायू ही थी। आपको जब भी अवसर मिले आप भी अराकू कॉफी का आनद जुरूर ले। चातियों, लोकल प्रोडक को ग्लोबल कानाने में हमारे जम्मू कश्मीर के लोग भी पीछे नहीं है। पिछले महिने जम्मू कश्मीर ने जो कर दिखाया है, वो देश भर के लोगों के लिए भी एक मिशाल है। यहां के पुलवामा से स्नोपीज की पहली खेप लंदन बेजी गई। कुछ लोगों को यह आइडिया सुझा कि कश्मीर में उगने वाली एक्जोटिक वेजिटेबर्स को क्यों न दुनिया के नक्से पर लाया जाए। बत फिर क्या था। चकुरा गाउं के अब्दुल रासिद मिर्जी इसके लिए सबसे पहले आ गया है। उन्होंने गाउं के अन्य किसानों की जमीन को एक साथ मिलाकर स्नोपीज उगाने का काम शुरू किया। और देखते ही देखते स्नोपीज कश्मीर से लंदन तक पहुंचने लगी। इस सफ़ता ने जम्मु कश्मीर के लोगों की सम्रद्धी के लिए नए द्वार खुले हैं। हमारे देश में ऐसे यूनिक प्रोडक्स की कमी नहीं है। आप ऐसे प्रोडक्स को हैस्टेग माई प्रोडक्स माई प्राइड के साथ जरूर शेयर करें। मैं इस विशे पर आने वाले मन की बात में भी चर्चा करूँगा। ममप्रियाहा देशवासिनह अदय अहम किंचित चर्चाम संस्कृत भाषायाम आरभे। आप सोच रहे होंगे कि मन की बात में अचानक संस्कृत में क्यों बोल रहा हूं। इसकी बज़े हैं। आज संस्कृत से जुड़ा एक खास अवसर। आज 30 जुन को आकाश्माने का संस्कृत बुलेटिन अपने प्रसारण के 50 साल पूरे कर रहा है। पचास वर्सों से लगाता इस बुलेटिन ने कितने ही लोगों को संस्कृत से जोड़े रखा है। मैं All India Radio परिवार को बदाई देता हूँ। साथियों संस्कृत की प्राचीन भारतिय ज्यान और विज्यान की प्रगति में बड़ी भूमिका रही है। आज के समय की मांग है कि हम संस्कृत को सम्मान भी दें और उसे अपने दैनिक जीवन से भी जोड़ें। आज कल ऐसा ही एक प्रयास बैंगलूरू में कई और लोग कर रहे हैं। बैंगलूरू में एक पार्क है कब्बन पार्क। इस पार्क में यहां के लोगों ने एक नई परंपरा शुरू किया है। यहां हपते में एक दिन हर रविवार बच्चे यूवा और भुजुर्ग आपस में संस्कृत में बात करते हैं। इतना ही नहीं, यहां बाद विवार के कई शैसन भी संस्कृत में ही आविजित किये जाते हैं। इनकी इस पहल का नाम है संस्कृत बिकेड। इसकी सुरुवात एक वेबसाइट के जरिये समस्टी गुबी जी ने की है। कुछ दिनों पहले ही शुरू हुआ यह प्रयास बैंगलूरू वासियों के बीच देखते ही देखते काफी लोगप्रिय हो गया है। अगर हम सब इस तरह के प्रयास से जुड़े तो हमें विश्व की इतनी प्राचिन और वेज्ञानिक भासा से बहुत कुछ सिखने को मिलेगा। मेरे पहरे देखवासियों मन की बात के इस एपिसोड में आप से जुड़ना बहुत अच्छा रहा। अब ये सिलसिला फिर पहले की तरह चलता रहेगा। अपसे एक सप्ता बाद पवित्र रत यात्रा की शुरुवात होने जा रही है। मेरी कामना है कि महाप्रभु जगनात की कुरुपा सभी देश्वासियों पर सदय बनी रहे। अमरनात यात्रा भी शुरू हो चुकी हैं और अगले कच दिनों में पंडरपुर वारी भी शुरू होने वाली है। मैं इन यात्राओं में शामीर होने वाले सभी स्रध्धनु को शुपकामनाय देता हूं। आगे कच्छी नववर्ष असाडी बीच का त्योहार भी हैं। इन सभी परवत त्योहारों के लिए भी आप सभी को धेर सारी सुपकामनाय। मुझे भी स्वाथ है कि पोजिटिविटी से जुड़े जन भागीदारी के ऐसे प्रयासों को आप मेरे साथ अवश्य शेर करते रहे।